नमस्कार साथियों, आज नवरात्री का तीसरा दिन है और हम लोग दुर्गा शब्त शदीर पर चर्चा अपने आज भी जरी रखेंगे पिछले एपिसोड में हम लोगों ने बात की थी किस तरह से दुर्गा जो है राश्टीता की प्रतीक बनके उबरी मगबूल फिता हुसेन की मदर इंडिया वाली एक पैंटिंग है उसमें ये देवी एक हाथ से गंगाजल गिरा रही है और दूसरे हाथ से पलंची को आजात कर रही है सब लोग इसे भारत माता के बड़े भक्तों में से थे सुब्रमानियम भारती ने स्वदेशी नैशनलिजम के एक नए धर्म की चर्चा करते हुए इस नई देवी की पूझा करने का आभान किया था जब दुर्गा के रूप में राष्ट को देखा गया तो उसका एक अर्थ देश को एक आर्गनिस्ट तरीके से देखना था उसका अर्थ था कि देश सिर्फ एक टेरिटरी एक भूमी नहीं है उस टेरिटरियलिस्ट तरीके से देखने से असहमती थी और ये पश्चिमी राश्टवाद से अलग किसम की चीज थी जिस चीज को आजादी के वक्त अंग्रेजों से लड़ने का हतियार बनाया गया था उस चीज को आजाद होने के इतने बरसों बाद राश्टवादी जजबे के खिलाफ इस्तिमाल किया जा रहा है सो दुर्गा के खिलाफ ही कपोल कल्पित कथाएं विक्सित कर ली गई हैं दुर्गा राश्टव के खिलाफ कांचा इलईया ने बफैलो नैशनलिजम की थियोरी एजाद कर लिए भारत माता राश्ट के लिए कोई किताबी अभियंत्र कोई पैड़ागाजिकल डिवाइस नहीं है जैसे दुर्गा नहीं है मसूद अलताफ रजा स्वपनिल नंदी द्वारा संपादित पुस्तक पोस्ट कोलोनियल फैंटासी के आरोप जो हैं लगाते हैं और वो बड़े महान आरोप हैं उसमें में कहते हैं दुर्गा is a purely military deity almost a cyborg warrior not surprisingly the image of दुर्गा is painted on the fighter jets that all female squadron flies into Pakistan to subdue modern day demons this is a lucid association of violence nationalism and the mother goddess all these connections ultimately assert the tradition of violence and domination that underlies Indian nationalism and Indian society in general ये सज्जन संभवता ये समझते हैं कि अंग्रेज हमें हिंसा के कारण ही छोड़कर चले जाते है यदि दुर्गा राश्य के साकार रूप में सामने आईं तो इसलिए आईं कि मुफ्त में आजादियां मिलती नहीं हैं दोस्तों मुल्क जो आजाद होते हैं लहू के मोल होते हैं वे हिंसा की परंपरा का प्रदनित्व नहीं करती हैं लेकिन वे अन्याय से संगर्श की ज़रूरत और जित का प्रदनित्व करती हैं इन सज्जनों को महिशासुर के असरों का डामिनेशन आपती जनक नहीं लगता जिनके करण देवता से लोग पनाह मांगए भारती राशिवात को दुर्गा सिंबॉलिजम के अधार पर हिंसावादी मानना उपनिवेश वादियों और पाकिस्तान वादियों को शांती का द प्षड़ों के नाम से करणे थे एक संगठन जो है वो सुर का अर्थ ब्रामन और असुर का अर्थ शूद्र बताया था और दुर्गा के अत्यंत अश्लील चित्र वितरित कर रहा था दुर्गा इस्त्री की शक्ती का प्रतीकना बताई जाकर प्षड़ों उस शूद्रों क हत्यारिन बताई जा रही थे ऐसे कारेकरम के एक संगठन ये कहते थे कि हिंदू रंगवेदी हैं क्योंकि वे गाए की पूछा करते हैं जो श्वेत होती है और महिश की नहीं क्योंकि महिश य वफैलो काली होती है इन सज्जिन को कांचारे कांचारे के गीत में याद भी कि किती है या असुर भैंसों में शुद्रता की इन्होंने अद्भुत खोच की थी और आज के इस चर्चित वे शिद्याले में इस तरह की जहालत को अभिव्यक्ति की सुतंत्रता परंपरा के वेकल्पिक पार्थ और नौ बॉधिक्ता के नाम पर ग्लॉरिफाई किया जा रह मूरता की महिमा इस्तुति ऐसी कई चीज़ें पहले भी खत बदा रहें थी समकाली असुरों के प्रशस्ति पारायन तक वे महिशासुरों के महिमा मंडन के बाद ही पहुंचे जब सार्वजनिक चीवन के प्रमुक्तम हस्ताक्षल ने अभी दो वर्ष पूर्व एक पवित उस प्रसंग पर कुछ नहीं कहा जब सार्वजनिक जीवन की ऐसे ही प्रमुक्तम हस्ताक्षर को दुर्गा कहा गया था कहा जा सकता है कि प्रशंश्या और पूजा में फर्क होता है लेकिन दिक्कत यही है आखिर कहां कहां तक हम उस चीज़ को खारिश करें जो हमारी सांस कि हो सकती है लेकिन यहां तो शिकायत इस भाव मातर के होने से है यह देश अपना स्वयम का मानस्क बंडल किस पश्यमी जंगल में जाकर गाड़ आए यह सवाल हम लोगों के सामने है या रजय है लोकिटिव डाट हम इस उमर में ऐसे रहेंगे क्या फिलकुल रहेंगे अगर पापा जैसी सही प्लाइनिंग की तो जैसे की मेरे पापा ने इन्वेस्ट किया एलाईसी के जीवन अक्षे में जो दे रहा है इमीडियेट और गैरंटिड अन्यूटी अट रेग इन्वेस्ट के अन्यूटी प्लाइनिट अप्षिंज और नियमित इनकम पाने में फ्लेक्सिबिलिटी भी लाईसी हर पल आपके साथ वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक बिशलेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा तखल नियूज आपके हद में आप देख रहे हैं तखल नियूज